इस घर में रहने वाले सब पे जब दोगे है पिछली बाब आपुछी आप्टी हो अभी के अभी अपना और अपने पती का सामान उठाओ और निकल जाओ मेरे बाब आपुजी के घर से ठीक है डिंपी की वाहियाद खरकतों ने अनुपमा को किया पागल डिम्पी को समर और पूरे परिवार के सामने पड़ा करारा चौटा डिम्पी और समर का हो गया है घर में बटवारा स्टार प्लस के बन अब तो मोस्ट पॉपलर शो अनुपमा में आने वाले कुछी एपिसोड में यानी की वीकेंड के दौरा आना आप ऐसा कुछ देखेंगे जो आज तक आपने कभी नहीं देखा होगा जैसा कि आपसे भी जानते हैं कि जब से समर और डिम्पी की शादी हुए डिम्पी आये दिन घरवालों पर एक से बढ़कर एक इल्जाम लगाती रहती है साथी साथ उनके साथ बतमीजी भी करती है अनुपमा की मदद लेकर बाहमेशा अपने घर को बचाने की कोशिश करती है अब अनुपमा जो हमेशा काफी जादा शान्त दिमाग से रहकर सभी के मसलों को सुलजाती है उसका भी गुस्सा और उसका भी जो शान्त सुभाव है वो फूट पड़ा है अब उसमें सब के सामने स्पेशली उसके पती समर के सामने दिमपी को करारा चाटा जड़ दिया है दिमपी एक एक करके सब की बेज़िती करती है लिकिन जब बा और बापुजी की बात आती है तो अनुपमा ये बत्तमीजी बरदाश नहीं कर पाती अब बिमपी ने भी अनुपमा को धंकी दे दी है कि उसे इस घर में नहीं रहना है उसे बटवारा चाहिए साथ इसाथ अनुपमा ने लगे हाथ एक और बात का अलान भी कर दिया है कि आज के बाद वो इस घर के पहले महले के कमरे में रहेंगे उनका इस घरवालों से कोई लेना देना नहीं होगा और वो कभी भी उन दूसरे घर के हिस्सों में कदम नहीं रफाएंगे साथ इसाथ उन्हें अपना खाना भी अलग पकाना होगा और घर की परिवार के साथ उनका कोई भी लेना देना नहीं होगा अनुपमा ने सब के सामने चाटा जड़ दिया है डिंपी को और अब इस बात का ऐलान भी कर दिया है और घर का बतवारा हो गया है डिंपी के आने के बाद अब आगे चलकर समर किस तरह से रियाक्ट करेगा किया वो अपनी पत्नी का साथ देगा या अपनी मा का और क्या वो अपने दादा दादी के अपमान को इस तरह बार-बार सहता रहेगा या फिर से कोई कदम उठा के वो खुद भी दिंपी से अलग हो जाएगा यह सब कुछ अब देखना बहुत दिजस्ट होने वाला है अनकोमा शो में इस ट्रैक को देखने के लिए आप कितने साब एक्साइज़ हैं हमें अपनी राइक कोमेंट सिक्षिन में जरूर बताएं और चामी को सब्स्क्रेब करना ना भूदे हैं